दोस्तों, आप सभी का Onlytopstudy चैनल पर स्वागत है। आज की वीडियो में हम कवर करेंगे आगामी खेल प्रतियोगिता से संबंधित टॉप 50 क्वेश्चन आंसर्स जो कि सभी परीक्षाओं में पूछे जाएंगे। दोस्तों, जितनी भी 2022-23 में परीक्षा होने वाली है उनमें इस प्रकार के क्वेश्चंस 100% पूछे जाते हैं, तो ध्यान से पूरी वीडियो को एंड तक देखिएगा। पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है, फीफा महिला फुटबॉल विश्व कप 2023 की मेजबानी कौन सा देश करेगा? अगर आपको किसी भी क्वेश्चन का आंसर पहले से पता होगा तो आप इस वीडियो को एज अ टेस्ट भी लगा सकते हैं, कमेंट बॉक्स में आंसर भी बता सकते हैं। इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर रहेगा ऑस्ट्रेलिया और न्यूजीलैंड, उपरोक्त दोनों, यानी कि सी राइट आंसर हो जाएगा क्वेश्चन नंबर वन का सही आंसर। क्वेश्चन नंबर टू आता है, आईसीसी महिला टी ट्वेंटी क्रिकेट विश्व कप 2022-23 का आयोजन कहाँ होगा? दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा बिल्कुल ये होने वाला है दोस्तों आपका दक्षिण अफ्रीका में। ठीक है, दूसरे क्वेश्चन का राइट आंसर आपका ऑप्शन ए हो जाएगा भाई। तीसरा क्वेश्चन आता है, आईसीसी क्रिकेट विश्व कप 2023 का आयोजन किस देश में होगा? दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या रहेगा? बिल्कुल ये होने वाला है दोस्तों आ, भारत होगा, यहाँ पे ये करेक्ट कर लेना। ठीक है, तो सी राइट आंसर रहेगा दोस्तों क्वेश्चन नंबर थ्री का राइट आंसर। ठीक है, चलिए क्वेश्चन नंबर फोर आता है, स्ट्रीट चाइल्ड क्रिकेट विश्व कप 2023 की मेजबानी कौन सा देश करेगा? तो बिल्कुल दोस्तों आ, इसकी मेजबानी भी कौन करने वाला है? अपना भारत ही करने वाला है, यानी कि क्वेश्चन नंबर फोर का राइट आंसर आपका बी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर फाइव आता है, आईसीसी पुरुष टी ट्वेंटी क्रिकेट विश्व कप 2024 कहाँ आयोजित किया जाएगा? दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या रहेगा? बिल्कुल ये होने वाला है वेस्ट इंडीज और अमेरिका। ठीक है, पांचवें क्वेश्चन का राइट आंसर आपका यहाँ पे ऑप्शन ए हो गया। देखिए 6000 के क्वेश्चन आंसर्स की PDF के साथ में 1000 क्वेश्चन आंसर्स आपको मिलेंगे फ्री, बिल्कुल, जो कि स्टैटिक GK के होंगे। और इस 6000 क्वेश्चन आंसर्स में आपको क्या-क्या मिलने वाला है? History, geography, polity, economics, science, physics, chemistry, biology, current affair, computer, ये सारी चीज़ें आपको इसमें मिलने वाली है दोस्तों। और ये सभी परीक्षाओं के लिए बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है। आप इस PDF को परचेज कर सकते हैं नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए गए लिंक से, या फिर आप हमारी वेबसाइट पर जाके विजिट कर सकते हैं, और भी बहुत सारी PDF यहाँ पे है, या फिर हमें व्हाट्सएप पे मैसेज करके भी आप PDF परचेज कर सकते हैं। अगर आप नए हैं चैनल पर तो चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लेना, नीचे रेड कलर का बटन दिख रहा होगा, बेल आइकन को ऑन रखेंगे तो आपके पास सभी वीडियोस के नोटिफिकेशन पहुंचते रहेंगे। छठा क्वेश्चन क्या कह रहा है, चौदहवें अंडर 19 क्रिकेट विश्व कप 2022 का आयोजन कहाँ हुआ है? दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या रहेगा?
एंटीगुआ वेस्ट इंडीज में, यानी कि राइट आंसर हो जाएगा डी यहाँ पर क्वेश्चन नंबर सिक्स का right answer. Question number seven आता है, cricket tournament road safety world series 2022 का आयोजन कहाँ हुआ है? दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा भारत में, यानी कि सातवें क्वेश्चन का राइट आंसर आपका डी हो जाएगा, ये आपको याद रखना है। क्वेश्चन नंबर एट आता है, क्रिकेट महिला एशिया कप 2022 का आयोजन कहाँ हुआ है? तो दोस्तों क्रिकेट महिला एशिया कप 2022 का आयोजन कहाँ हुआ है? बांग्लादेश में, यानी कि आठवें क्वेश्चन का राइट आंसर आपका डी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर नाइन आता है, tennis tournament Billie Jean King cup 2022 कहाँ आयोजित हुआ है? दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या रहेगा? बिल्कुल ये हुआ है ग्लासगो स्कॉटलैंड में, यानी कि नौवें क्वेश्चन का राइट आंसर आपका ऑप्शन ए हो जाएगा भाई। क्वेश्चन नंबर टेन आता है, भारत की पहली स्ट्रीट सर्किट कार रेसिंग 2022 की मेजबानी किस शहर ने की है? दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या रहेगा? बिल्कुल ये की है दोस्तों हैदराबाद ने, यानी कि दसवें क्वेश्चन का यहाँ पर सही आंसर रहेगा ऑप्शन ए। देखिए मैंने आपको हर एक टॉपिक पर, चाहे वो Current Affairs का हो, चाहे GK हो, चाहे आपका Science हो, मैंने हर टॉपिक पर आपको वीडियो बना के प्लेलिस्ट बना के दे रखी है। आप प्लेलिस्ट चेक कर सकते हैं चैनल पे जाके भी, नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक भी है। अगर आप अच्छे से पढ़ना चाहते हैं तो सारी चीज़ें कवर कर सकते हैं टॉपिक वाइज। मैं हर टॉपिक पर वीडियो बना चुका हूँ। ग्यारहवें क्वेश्चन का आंसर बता दीजिएगा। तो यहाँ पर ग्यारहवें क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर हो जाएगा ऑस्ट्रेलिया, यानी कि सी राइट आंसर रहेगा इस क्वेश्चन का सही उत्तर। बारहवां क्वेश्चन क्या कह रहा है कि छत्तीसवें राष्ट्रीय खेल 2022 का आयोजन कहाँ हुआ है? तो छत्तीसवें राष्ट्रीय खेल 2022 का आयोजन दोस्तों हुआ है अहमदाबाद गुजरात में। ठीक है, बारहवें क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर थर्टीन आता है, football tournament A F C Asia cup 2023 की मेजबानी कौन सा देश करेगा? तो इस क्वेश्चन का जरा आंसर बताइएगा, कौन सा देश करने वाला है? तो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों कतर, यानी कि सी राइट आंसर रहेगा क्वेश्चन नंबर थर्टीन का। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन आता है, पहले भारत ग्रैंड प्रिक्स 2023 मोटो जीपी दोपहिया चैंपियनशिप रेस की मेजबानी कौन सा शहर करेगा? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर बताइए। बिल्कुल दोस्तों ग्रेटर नोएडा उत्तर प्रदेश में ये चैंपियनशिप होने वाली है, यानी कि 14 क्वेश्चन का जो राइट आंसर रहेगा दैट इज ऑप्शन ए. ठीक है जी। क्वेश्चन नंबर 15 क्या कह रहा है, फुटबॉल टूर्नामेंट फीफा विश्व कप 2026 कहाँ आयोजित किया जाएगा? और देखिए अगर आपको ये सेशन पसंद आ रहा है मेरे प्यारे दोस्तों तो प्लीज़ आप वीडियो को लाइक करके अपने हर एक दोस्त को, भाई बहन को जो भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम की तैयारी करते हैं, क्योंकि onlytopstudy चैनल दोस्तों एक ऐसा चैनल है यूट्यूब पर जहां पर आपको डेली तीन वीडियो मिलती ही मिलती है, तो ऐसा चैनल आपके मोबाइल पर जरूर होना चाहिए जहां पर आपको हर चीज़ का अपडेट मिल जाए। ठीक है, तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लेना। पंद्रहवां क्वेश्चन क्या कह रहा है, तो यहाँ पर दोस्तों राइट आंसर हो जाएगा अमेरिका, मैक्सिको और कनाडा, यानी कि उपरोक्त सभी इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर रहेगा। 15 का राइट आंसर डी हो जाएगा भाई। क्वेश्चन नंबर 16 कह रहा है पुरुष एफ I H hockey विश्व कप 2023 कहाँ आयोजित हुआ है? दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा ये हुआ है भुवनेश्वर उड़ीसा में, यानी कि सोलहवें क्वेश्चन का राइट आंसर आपका हो गया जी डी। ठीक है जी, चलिए क्वेश्चन नंबर 17 आता है, द वर्ल्ड गेम 2022 का आयोजन कहाँ किया जाएगा? द वर्ल्ड गेम 2022 का आयोजन दोस्तों अमेरिका में किया जाएगा, है ना। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा क्वेश्चन नंबर 17 का। क्वेश्चन नंबर 18 आता है, दूसरे खेलो मास्टर्स नेशनल गेम 2022 का आयोजन कहाँ हुआ है? तो अट्ठारहवें क्वेश्चन का राइट आंसर बताइए, नई दिल्ली दोस्तों। ठीक है, दिल्ली या फिर नई दिल्ली, इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा, ये आपको याद रखना है भाई। ऑलराइट, चले अगला क्वेश्चन आता है, बाईसवें राष्ट्रमंडल खेल 2022 कहाँ आयोजित हुए हैं? तो बाईसवें राष्ट्रमंडल खेल 2022 दोस्तों कहाँ आयोजित हुए हैं? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बर्मिंघम इंग्लैंड में, सभी को पता होना चाहिए। राइट आंसर इज डी, ये आपको याद रखना है। क्वेश्चन नंबर 20 है, एफ I H पुरुष जूनियर हॉकी विश्व कप 2022 की मेजबानी कौन सा शहर करेगा? इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर रहेगा आ, ये आ, मेजबानी दोस्तों करने वाला है भुवनेश्वर, यानी कि राइट आंसर सी हो जाएगा क्वेश्चन नंबर 20 का। 21 आता है, फुटबॉल टूर्नामेंट ए एफ सी महिला एशिया कप 2022 खेल का आयोजन कहाँ हुआ है? तो इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर क्या रहेगा? खेल का आयोजन कहाँ हुआ है दोस्तों? भारत, यानी कि डी राइट आंसर रहेगा 21वें क्वेश्चन का सही उत्तर। S A double F under seventeen football championship 2022 का आयोजन कहाँ हुआ है? दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या रहेगा? बिल्कुल ये हुआ है दोस्तों कोलंबो श्रीलंका में, यानी कि 22वें क्वेश्चन का राइट आंसर आपका बन गया जी सी यहाँ पर, ये आपको याद रखना है। क्वेश्चन नंबर 23 है, पांचवें खेलो इंडिया यूथ गेम 2022-23 की मेजबानी कौन सा राज्य करेगा? तो पांचवें खेल इंडिया यूथ गेम 2022-23 की मेजबानी दोस्तों कौन सा राज्य करेगा? मध्य प्रदेश, यानी कि तेईसवें क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा, ये आपको याद रखना है। चौबीसवां क्वेश्चन आता है, एशियाई शीतकालीन खेल 2029 की मेजबानी कौन सा देश करेगा? तो एशियाई शीतकालीन खेल 2029 की मेजबानी दोस्तों सऊदी अरब करेगा, यानी कि राइट आंसर बी हो जाएगा क्वेश्चन नंबर 29 का सही उत्तर। अगला क्वेश्चन आता है, विश्व टेबल टेनिस चैंपियनशिप 2023 की मेजबानी कौन सा देश करेगा? तो विश्व टेबल टेनिस चैंपियनशिप 2023 की मेजबानी दोस्तों कौन सा देश करेगा? दक्षिण अफ्रीका, यानी कि 25वें क्वेश्चन का राइट आंसर यहाँ पर अपना बी हो गया भाई। ठीक है, सेशन कैसा लग रहा है दोस्तों कमेंट बॉक्स में फीडबैक। महासागर द्वीपीय खेल 2023 का आयोजन किस देश में होगा? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या रहेगा? बिल्कुल ये होगा दोस्तों मेडागास्कर में, यानी कि डी राइट आंसर हो जाएगा 26वें क्वेश्चन का राइट आंसर। सत्ताईसवां क्वेश्चन आता है, महिला विश्व मुक्केबाजी चैंपियनशिप 2023 की मेजबानी कौन सा देश करेगा? तो इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर हो जाएगा अपना भारत, यानी कि बी राइट आंसर रहेगा सत्ताईसवें क्वेश्चन का सही उत्तर।
अट्ठाईसवां क्वेश्चन आता है, एशियन भारोत्तोलन चैंपियनशिप 2022 का आयोजन कहाँ हुआ है? तो इस क्वेश्चन का जरा आंसर बताइएगा। बिल्कुल इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों टोक्यो जाप, एक सेकेंड, एशिया भारोत्तोलन चैंपियनशिप 2022 ये होगा दोस्तों मनामा बहरीन में, ठीक है, मनामा बहरीन, यानी कि बी राइट आंसर हो जाएगा क्वेश्चन नंबर 28 का दोस्तों, ठीक है। 29 आ रहा है कि एशिया पैरा खेल 2022 का आयोजन कहाँ किया जाएगा? तो एशिया पैरा खेल 2022 का आयोजन दोस्तों कहाँ किया जाएगा? तो ये किया जाएगा हांगझू चीन में, यानी कि उनतीसवें क्वेश्चन का राइट आंसर आपका सी हो जाएगा भाई। अगला क्वेश्चन आता है, भारत के पहले स्नो मैराथन का आयोजन कहाँ हुआ है? तो भारत के पहले स्नो मैराथन का आयोजन दोस्तों कहाँ हुआ है? तो ये हुआ है लाहौर स्पित, ये पड़ेगा हिमाचल प्रदेश में, यानी कि राइट आंसर दोस्तों डी हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर डी राइट आंसर रहेगा, ये आपको याद रखना है। क्वेश्चन नंबर थर्टी वन है, विश्व कुश्ती चैंपियनशिप 2022 का आयोजन कहाँ हुआ है? तो दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर बताइए। विश्व कुश्ती चैंपियनशिप 2022 का आयोजन दोस्तों हुआ है आ, बेलग्रेड सर्बिया में, यानी कि राइट आंसर दोस्तों बी हो जाएगा। इकतीसवें क्वेश्चन का राइट आंसर। बत्तीसवां क्वेश्चन आता है, दसवें पुरुष रग्बी विश्व कप 2023 की मेजबानी कौन सा देश करेगा? दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या रहेगा? फ्रांस करने वाला है, यानी कि डी राइट आंसर रहेगा। बत्तीसवें क्वेश्चन का सही उत्तर। तैंतीसवां क्वेश्चन आता है, राजीव गांधी ग्रामीण ओलंपिक खेल 2022 का आयोजन कहाँ हुआ है? दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा राजस्थान में, यानी कि तैंतीसवें क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा भाई। अगला क्वेश्चन आता है, शीतकालीन युवा ओलंपिक 2024 का आयोजन कहाँ होगा? तो शीतकालीन युवा ओलंपिक 2024 का आयोजन दोस्तों कहाँ होने वाला है? बिल्कुल गैंगवोन दक्षिण कोरिया, यानी कि इस क्वेश्चन का राइट आंसर सी हो जाएगा। चौंतीसवें क्वेश्चन का सही उत्तर, ठीक है। अगला क्वेश्चन आता है पैंतीसवां, ग्रीष्मकालीन ओलंपिक और पैरा ओलंपिक खेल 2024 की मेजबानी कौन सा शहर करेगा? इस क्वेश्चन का जरा आंसर बताइए। इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर रहेगा पेरिस फ्रांस, यानी कि बी राइट आंसर हो जाएगा पैंतीसवें क्वेश्चन का सही उत्तर। छत्तीसवां क्वेश्चन आता है, पूर्वोत्तर ओलंपिक खेल 2022 कहाँ आयोजित हुआ है? तो पूर्वोत्तर ओलंपिक खेल 2022 कहाँ आयोजित हुआ है? राइट आंसर दोस्तों क्या हो जाएगा? शिलोंग मेघालय, यानी कि छत्तीसवें क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा, ये आपको याद रखना है। सैंतीसवां क्वेश्चन आता है, खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी गेम 2023 की मेजबानी कौन सा राज्य करेगा? तो खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी गेम 2023 की मेजबानी दोस्तों उत्तर प्रदेश करने वाला है, यानी कि सैंतीसवें क्वेश्चन का राइट आंसर आपका बी हो जाएगा। अड़तीसवां क्वेश्चन आता है, hockey tournament Sultan Johor cup 2022 कहाँ आयोजित हुआ है?
तो इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर बताइएगा, सुल्तान जौहर कप 2022 कहाँ आयोजित हुआ है? तो ये हुआ है मलेशिया, यानी कि डी राइट आंसर रहेगा दोस्तों अड़तीसवें क्वेश्चन का right answer. Question number thirty nine है, फीबा महिला बास्केटबॉल विश्व कप 2022 का आयोजन कहाँ हुआ है? दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या रहेगा? बीजिंग, आ, ये हुआ है, एक सेकेंड, फीबा वाला ये हुआ है आपका सिडनी ऑस्ट्रेलिया में, ठीक है, राइट आंसर is D. तो सिडनी ऑस्ट्रेलिया इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर रहेगा। अगला क्वेश्चन आता है, चौबीसवां शीतकालीन ओलंपिक 2022 खेल का आयोजन कहाँ हुआ है? तो इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर हो जाएगा बीजिंग चीन में, यानी कि चालीसवें क्वेश्चन का राइट आंसर आपका सी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 41 है, खेलो इंडिया यूथ गेम्स 2021-22 का आयोजन कहाँ आयोजित हुआ है? इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर रहेगा पंचकुला हरियाणा, यानी कि इकतालीसवें क्वेश्चन का राइट आंसर आपका बी हो जाएगा। बयालीसवां क्वेश्चन आता है, चौबीसवें ग्रीष्मकालीन बधिर ओलंपिक 2022 कहाँ आयोजित हुआ है? इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर क्या रहेगा? आ, ये हुआ है कैक्सियस डूसुल ब्राजील, यानी कि राइट आंसर दोस्तों डी हो जाएगा बयालीसवें क्वेश्चन का सही उत्तर, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 43 है, फीडे शतरंज ओलंपियाड 2022 खेल का आयोजन कहाँ हुआ है? दोस्तों क्वेश्चन नंबर 43 का राइट आंसर रहेगा चेन्नई भारत, यानी कि 43 का राइट आंसर क्या हो जाएगा? C is the right answer. Question number 44 है, क्रिकेट एशिया कप 2022 खेल का आयोजन कहाँ हुआ है? दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा संयुक्त अरब अमीरात, यानी कि चवालीसवें क्वेश्चन का राइट आंसर आपका डी हो जाएगा, ये आपको याद रखना है। क्वेश्चन नंबर 45 है, राष्ट्रमंडल खेल 2026 कहाँ आयोजित किया जाएगा? तो राष्ट्रमंडल खेल 2026 दोस्तों कहाँ आयोजित किया जाएगा? विक्टोरिया ऑस्ट्रेलिया में, यानी कि राइट आंसर आपका डी हो जाएगा पैंतालीसवें क्वेश्चन का राइट आंसर। छियालीसवां क्वेश्चन आता है, आईसीसी महिला विश्व कप 2022 खेल का आयोजन कहाँ हुआ है? तो इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर रहेगा न्यूजीलैंड में, यानी कि 46 का राइट आंसर आपका डी हो जाएगा, ये आपको याद रखना है। 47 आता है दोस्तों, इन्विक्टस गेम 2022 की मेजबानी कौन सा देश करेगा? दोस्तों 47 का राइट आंसर हो जाएगा नीदरलैंड, यानी कि राइट आंसर इज डी, ये आपको याद रखना है। 48 आता है, वर्ष 2022 में चीन के हांगझाऊ शहर में आयोजित होने वाले 19वें एशियाई खेल का आयोजन किस वर्ष किया जाएगा? तो 48 का दोस्तों राइट आंसर क्या रहेगा? 2023 में, ठीक है, राइट आंसर इज बी, ये आपको याद रखना है। 49 आता है, बैडमिंटन टूर्नामेंट थॉमस और उबर कप 2022 कहाँ हुआ है?
इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर रहेगा बैंकॉक थाईलैंड में, ठीक है। राइट आंसर इज बी, यह आपको याद रखना है। क्वेश्चन नंबर 50 है, टाटा आईपीएल 2022 खेल किस देश में आयोजित हुआ है? इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर क्या रहेगा? भारत में हुआ है दोस्तों, यानी कि पचासवें क्वेश्चन का राइट आंसर आपका बी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 51 आता है, अंडर 17 महिला फुटबॉल सुब्रतो कप 2022 का आयोजन कहाँ हुआ है? तो इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर क्या रहेगा? बिल्कुल ये हुआ है मेरे प्यारे दोस्तों कहाँ पर? दिल्ली में, यानी कि 51 का राइट आंसर सी हो जाएगा। 52 आता है, टेनिस टूर्नामेंट डेविस कप 2022 का आयोजन कहाँ हुआ है? तो इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर रहेगा स्पेन में। बावनवे क्वेश्चन का राइट आंसर सी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 53 है, फुटबॉल टूर्नामेंट फीफा विश्व कप 2022 कहाँ शुरू हुआ है? दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या रहेगा? बिल्कुल ये हुआ है दोस्तों कतर में, यानी कि बी राइट आंसर रहेगा क्वेश्चन नंबर 53 का। मेरे प्यारे दोस्तों एक क्वेश्चन आप लोगों के लिए है, ये हमारा टेस्ट क्वेश्चन है इस वीडियो का, और मैं आशा करता हूं कि आप लोग इस क्वेश्चन का आंसर 100% सही करेंगे। क्वेश्चन है, एशियन ब्रोथलन चैंपियनशिप 2022 का आयोजन कहाँ हुआ है? तो जल्दी से फटाफट इस क्वेश्चन का आंसर कमेंट बॉक्स में बता दीजिए। 6000 के क्वेश्चन आंसर्स की PDF के साथ में 1000 क्वेश्चन आंसर्स बिल्कुल फ्री मिलेंगे, यानी कि 7000 क्वेश्चन आंसर्स आप डाउनलोड कर सकते हैं। लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। और इन 6000 में क्या-क्या मिलेगा दोस्तों? Complete history, geography, polity, economics, physics, chemistry, biology, current affair, computer, ये सब कुछ आपको इसी 6000 की PDF में मिल जाएगा। आप चाहे किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, टीचिंग का एग्जाम आ रहा है दोस्तों, और भी एसएससी के एग्जाम चल रहे हैं, या फिर रेलवे का एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, पुलिस के किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, यानी कि जिस भी एग्जाम में आप लूसेंट को पढ़ते हैं ना, अगर आप इस PDF को पढ़ लेते हैं तो ये मोर देन एनफ है, ठीक है। तो आप इसको जरूर पढ़ लीजिए। PDF आप डायरेक्टली हमारी वेबसाइट या व्हाट्सअप नंबर से भी मंगा सकते हैं, ठीक है। चैनल को सब्सक्राइब कर लेना अगर आप नए हैं तो, और बेल आइकन को ऑन कर लेना ताकि आगे आने वाली सभी वीडियोस के नोटिफिकेशंस आपको मिलते रहें। Thank you so much, bye bye everyone, take care, ख्याल रखिए अपना।